हेलो एवरीवन स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल में तो चलिए बहुत ही टेस्टी और हेल्दी नास्ता बना कर त्यार करते हैं इस नास्ते को बनाने के लिए नहीं मैंने सूजी का इस्तमाल किया है नहीं बेशन का नहीं गेहों के आटे का इस्तमाल किया है नहीं मैदे का फिर भी ये नास्ता बहुत ही टेस्टी बनकर त्यार हुआ था आप एक बार इस नास्ते को जरूर ट्राई करिएगा, तो इस नास्ते को बनाने के लिए मैंने गैस पे कढ़ाई रखा है, उसमें दो चमच तेल डाला है, उसके बाद हम इसमें एक कटोरी कटा हुआ मेथी का पत्ता डाल देंगे, दो मिनट के लिए हमें भुनना है, उसके बाद हम इसमें दो कटोरी पानी डाल देंगे, और हमें इस तरह से इसे मिला लेना है इसके बाद हम इसमें कुटी हुई लाल मिर्श डालेंगे एक चमच, दो चमच के करीब मैंने इसमें तील डाला है और स्वात के अनुसार नमक डाल देंगे इन सारी चीजों को हम अच्छे से मिला लेंगे और हमें इसे कवर कर देना है और इसे हमें एक उबाल आने तक इसे हमें उबाल लेना है अच्छे से तो इसमें देख सकते हैं उबाल आ चुका है तो अब हम इसे इसका धकन हटा लेंगे थोड़ा से हमें इसे इस तरह से मिला लेना है इसे मिलाने के बाद ये मैंने एक कटोरी चावल का आठा लिया है तो हमें थोड़ा थोड़ा करके इसमें डाल देना है और इसे हमें लागातार चलाते हुए पकाना है ताकि हमारा चावल का आठा कढ़ाई में चिपके ना और गुठली ना बरने तो हमें इस लगतार चलाते हुए पका लिया है गैस को मैंने आफ कर दिया था उसे ढख कर पांच मिनट के लिए छोड़ दिया है पांच मिनट के बाद इस डो को हम थाली में पलट देंगे और इसे थोड़ा ठंडा होने तक हमें इसे छोड़ देना है उसके बाद इसका एक सोफ्ट सा आटा लगा कर त्यार कर लेना है ये नास्ता दोस्तों बहुत ही टेस्टी और हेल्दी है आप इस एक बार जरूर ट्राइ करिएगा इसमें से छोटी छोटी लोई ले लेना है इस तरह से लोई लेने के बाद इस सुखा आटा डाल कर इस तरह से हमें हाथों की मदद से इसे हम फैला लेंगे इसकी उपर मैंने थोड़ा सा तील चिपका दिया इस तरह से और इसी तरह से हमें हाथ से इसे फैला लेना है तबा गरम होने के लिए मैंने रख दिया है तो अब हम इस रोटी को इस तवे पर इस तरह से डाल देंगे और दोनों तरफ से अच्छे से हमें इसे कुक कर लेना है तो नीचे के तरफ से ये पक चुका है तो हम इसे पलट देंगे इसी तरह से उलट पलट कर हमें इसे पका लेना है तो मैंने इस पे घी डाला है और इसे हम अच्छे से सेक लेंगे आप चाहें तो तेल भी डाल सकते हैं ये नास्ता बहुत ही जल्दी बन कर त्यार हो जाता है दोस्तों आप एक बार जरूर ट्राइ करिएगा चैनल पर अगर आप नए हैं तो पहली बार आ रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिएगा विडियो को एक लाइक जरूर दीजेगा दोस्तों अपने फ्रेंड और फैमली के साथ सेयर करिएगा मिलते हैं फिर हम अगले विडियो में इसी तरह की रेसिपी लेकर